शब्दों को ये कहां पता है? शब्दों को ये कहां पता है कितना कब तक चलना है? चलते चलते थम जाना है फिर कैसे निकलना है? अंत सफर कहां पर होगा? अंत सफर कहां पर होगा ये बात कहां तक कहना है? किसके आगे जुख जाना है? किसके आगे उड़ना है? शब्दों को ये कहां पता है? कितना कब तक चलना है? मैं श्रीजी के चर्णों में नमूस्तू करती हूँ और आप सभी के समक्ष शमस्यों का भाव रखती हों और अपनी अगली कविता पेश करती है बात यह है दिव मडी जी हम भारत वासी हर बात से लड़ सकते हैं अपने खुद के जीवन से लड़ सकते हैं लेकिन अगर भारत की कहीं बात आए भारत की सभ्यता की भारत की संस्क्रति की कहीं बात आए तो हम अड़ जाते हैं इसी को लेकर कुछ दिनों पहले उत्तरप्रदेश में कुछ घटना है कि दो तभीत्रों से दीश में वल्ड़ भी हुआ था उन सब के मिला दुला कर मैंने किस लिपा है काबा काबा करते करते हो गई रे बाबरिया काबा काबा करते करते हो गई रे बाबरिया बाबा बाबा जप कर देखो चागई रे अंबरिया बाबा बाबा जप कर देखो चागई रे अंबरिया देखो भारत नाम चला है अखिल विश्व पेचाया है, देखो भारत नाम चला है, अखिल विश्व पेचाया है, गर्व बड़ा होता है, हमको पद्म उन्हें दिलवाया है, पिर भी आम आदम की देखो, तूटी है कमरिया, काबा काबा करते करते दाल रोट की सब महंगे हो गए गाड़ी में नहीं पहिया तीरत को हम कैसे जाबे जेब में नहीं रुपईया स्कूलों की फीस तो देखो चड़े जैसे चड़े दुपरिया काबा काबा करते करते और ये हम माता पिता की सबसे बड़ी समस्या है जो भी कुछ दिनों पहले हम जहिल कर विद्यालेओं से आये हैं किताब कॉपी वहीं मिलेगी किताब कॉपी वहीं मिलेगी यूनिफॉर्म ले लो भाईया फलाना धिम का एक्टिविटी होगी उसका दे दो रुपईया बस की फीस भी कितनी लग रहे हम तो दुखी भाईया काबा काबा करते करते अब बात आगी हमारे भारतियों की फिर भी सब हम सही लेंगे सनातनी हम भाईया फिर भी सब हम सही लेंगे सनातनी हम भाईया गिर जाएंगे फिर उठ लेंगे भारत हमारी मैया जिस दिन राम राज फिर होगा जुक जाएगे दुनिया भारत हमरा देश है देखो नजर जुका के भैया प्यार इसे हम बहुत हैं करते यही है अन्तिम चैया धन्यवाद मेरा सौभाग्य है एक बहुत अत्रतिम सौभाग्य है कि आकाश्वाणी में मैं काम करती हूँ और देवमणी जी मुझे मौका मिला नौ सैना के बीटिंग रिट्रीट दा टैटू सेरेमनी का पूरा लाइफ चित्रन सीधे प्रसारण करने का अपनी आवाज में और उसके साथ सैनिकों के साथ समय गुजारने का बहुत अधिक मौका मिला है तो उसको लेकर मेरे मन में बहुत सारी भावनाए है जैसे कि मैं अभी सुरेश काकड़ी के साथ जुड़ी हुई हूँ जिन्होंने मुझे बताया कि उन्होंने दो बार आतंकवादियों का रूप धरके 16 आतंकवादी मारे और लगातार 10-10 दिनों तक वो इसी काम में लगे रहे वासा उराज करके एक हमारे सैनिक हैं जिन्होंने अब तक 145 बंप डिफ्यूस कर दिये एक सैनिक जिसके पैर में गोली लग गई वो अपनी टांग को काट देता है वो काटने के बाद चड़ जाता है और जंडा लहरा कराता है तांग को इसलिए काटता है क्योंकि अगर जंडा नहीं लहराएगा तो वो चोटी हमारे हाथ से चली जाएगी एक 18 साल का सैनिक जिसकी दाड़ी भी नहीं होगी वो हमारे लिए मर जाता है और इस सब के पीछे हमारी भावना एके वली हैं कि हम आपके प्रतिक रतग्य हैं भाई और उसी को लेकर उनका परिवार इस समय क्या सोच रहा है जब वो सरहत पर खड़े हैं चमकता है तुम्हारे नाम से भारत अमर मेरा सैनिकों के लिए कह रहे हूँ चमकता है तुम्हारे नाम से भारत अमर मेरा धरती हो या अंबर हो समंदर में है घर देगा चमकता है तुम्हारे नाम से भारत अमर मेरा तुम्हारे कदमों की आहट से डर कर वो भागते हैं तुम्ही हो भाई भी मेरे तुम्ही हो पुत्र भी मेरा अब मा क्या सूशती है मेरे बेटे तु जो गया तु मुड़कर भी नहीं देखा गर्ब है मुझको ऐ बेटे कि तुमने कुछ नहीं देखा नहीं है दुख मुझे कोई कोई चिंता भी है नहीं अगर इक पत्नी इसी बात को कहेगी तो वो कैसे कहेगी घर की इन दिवारों पर तुम्हारा नाम लिखती हूँ घर की इन दिवारों पर तुम्हारा नाम लिखती हूँ बाहों को भी मैं खोजूँ तकि आगीला करती हूँ तुम्हारे नाम की महन्दी मैं अकसर ही लगाती हूँ कसम सिंदूर की तुमको तुम्हे कुछ हो नहीं सकता कसम सिंदूर की तुमको तुम्हे कुछ हो नहीं सकता अंतिम बंद पढ़ रही हूँ आज की कभी मंच का जब तक मैं मंच ले रही हूँ अगर अच्छा लगे तो सराह दीजेगा यह बिटिया है जो अपने पिता के लिए कह रही है मेरी गुड़िया तो रोती है कि गुड़ा है नहीं उसका अकेले रह भी जाती हूँ कोई गम भी नहीं उसका चिड़ाती है सब सखिया तेरे पापा का घर है कहा इसका उतर सुनिएगा मेरे पापा है सेना में पुरा भारत है घर उनका मेरे पापा है सैना में पुरा भारत है घर उनका चमकता है तुम्हारे नाम से भारत अमर मेरा धरती हो यांबर हो समंदर में है घर तेरा मैं भारत माता को प्रणाम करती हूँ जल थल नप के सभी सैनिकों को चरण बंदना करके कोटी कोटी प्रणाम करती हूँ